श्री गनेशाय नमहा ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है चंदरमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्तिती लेकर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के प्रिणाम ला रहे है इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में छटे भाव में रहेंगे इस दिन आप दूसरों की गलतियों को नजर अंदाज करें आप इस समय में दूसरों की छोटी छोटी गलतियों पर नाराज हो सकते हैं आपके अपनों से भी नाराज होने की संभावना रहेगी दोस्तो हर चीज़ को positive नजरीय से देखे हर situation को शांती से संबालने की कोशिश करे आप अपनी family के साथ रहे enjoy करे और अगर किसी चीज़ से परेशानी होती है तो उसे पूरे तरीके से नजर अंदाज करने की कोशिश करे इस तरीके से आप दिन का पूरा अंद उठा सकते है बिजनेस करने वालों के लिए दिन अच्छा रहेगा लेकिन कही निवेश ना करे और पैसों का लेंदेन करना नुकसान दाइक हो सकता है अगर काम में मन ना लगे तो परिशान ना हो क्योंकि आप सब कुछ संबाल लोगे आप काफी मेहनत करने वाली विक्ती है आप जैसे मेहनती लोगों को समस्याओं से बाहर निकलने के मार्ग मिल ही जाते है इस समय में अगर आप नया पार्टनर ढूर्ण रहे है तो आपको मिल सकता है दिन लवलाइप के लिए अच्छा रहेगा लेकिन किसी को प्रपोस करने के लिए ये समय ठीक नहीं है तो थोड़ा रुक जाना ही बेहतर रहेगा अपने पार्टनर से दूर ले जाने वाले रास्तों से आज आपको दूर ही रहना चाहिए तातकलिक आकरशन से बचे अगर किसी बात से पार्टनर से अनबन या जगड़ा हुआ है तो बढ़ने की संभावन रहेगी तो शान्ती बनाए रखने की कोशिश करे अगर स्टूडन्स की बात करे तो स्टूडन्स को इस वक्त अपना ज्यादा से ज्यादा ध्यान अपनी पढ़ाई पर देना है आप ख्यालों में खोसकते है या फिर आपका मन भटक सकता है बाहरी दुनिया की तरफ ज्यादा किचाओ रहेगा लेकिन आपको अपनी पढ़ाई पर ही पूरा फोकस रखना है क्योंकि आपके जीवन में पढ़ाई सबसे महतोपुर्ण है पढ़ाई का यही सही समय है बाकी चीजों के मौके जीवन में बार-बार आने ही वाले है अगर आपके स्वास्थ की बात करते हैं, सेहत की बात करते हैं, तो कमरदर्ध या पईरों में दर्ध की शिकायत रह सकती है, सरदी खासी होने की संभाव नहीं रहेगी, छोटी मोटी समस्याय रह सकती है, कोई चिंता करने वाली बात नहीं रहेगी योगा करे प्रानयाम करे अपने खान पान पर नियंतरन रखे और सुबह टहलने जाना ना भूले इस दिन आप केसर या चंदन का तिलक अपने माथे पर लगाते है तो आप शांत रहोगे आपके लिए लाबदायक रहेगा इस दिन हो सके तो मंदिर जरूर जाए भगवान से प्रार्थना करे और एक रुपे का सिक्का गुल्लक में जरूर डाले इस समय में आपके लिए हरे रंका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा और आपके लिए इस दिन पाच अंक लकी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीज़ों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीज़े नजर नहीं आती वह चीज़े हमारे चारो तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीज़ों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है हम सोचते हैं हमारे जीवन में हमारी ग्रोथ नहीं हो रही है लेकिन हम इन चीजों पर ध्यान नहीं देते तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान देना जरूरी है और वो चीजे अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ अगर आप कही बाहर से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उतार देते है कुछ कुछ लोग तो घर के entry के main door के सामने ही जूतेया चपल डायरेक्ली उतार देते हैं ये तो बहुत ही गलत है साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं उस पर ध्यान नहीं देते लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपल हमारे जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिलकुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के छट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो पूरी तरह से साप सुतरा रखे जी हाँ साप सुतरा रखना है और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पास सकते हैं उतना नहीं पास सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरह से साप रखे पूरी तरे से сाप सुत्रा रखे, क्लीन रखे साथ ही दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीड़िया है उन सीड़ियों के निचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है, वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्योंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीज़े कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धन की देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़-चीड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीड़ों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूड़ा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल श इस से सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज्याधा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साफ सुत्रा रखे कम से गम एक महीने में अपने घर के हर कोने की साफ सफाई जरूर करें जी हाँ वैसे तो एक हपते में साफ सपाई करनी ही चाहिए लेकिन ना हो सके तो एक महिने में तो आपको घर पूरी तरे से साफ करना चाहिए और मकडी के जालों को खास करके अपने घर में बिलकुल भी पना ना दे दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साफ सुत्रा रखे मुख्य दार मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्य द्वार को साफ सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहे इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तो वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथी दोस्तो कुछ तस्वीरे हैं जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगड़े की तसवीर या फिर कुछ ऐसी तसवीर होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तसवीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तसवीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तसवीर लगाने सी भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटनाए घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर के हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरक्य ला सकते है धन ला सकते है मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद